उत्तर प्रदेश की सरकार हर दिन आम लोगों के हित में फैसले ले रही है। वैसे भी सरकार का असल काम होता है आम लोगों को हर तरह की सुविधाएं मुहैया कराना, और इस काम को yogi सरकार हर दिन पूरा करने में लगी हुई है। अब जो योजना लेकर yogi सरकार आ रही है उसमें एक कार्ड से ही कई योजनाओं का लाभ मिलेगा। तो इस कार्ड की खासियत के साथ-साथ आपको ये भी बताते हैं कि yogi सरकार इसी एक कार्ड के जरिए कैसे कई योजनाओं से लोगों को लाभ पहुंचाने वाली है। तो इस कार्ड का नाम है family id कार्ड, जिसका स्लोगन है एक परिवार एक पहचान। इस कार्ड को लेकर सरकार जोरदार तैयारियां कर रही है। खुद मुख्यमंत्री yogi आदित्यनाथ ने आदेश दिया है कि इसे जितनी जल्दी हो उतनी जल्दी लोगों के बीच लाया जाए। CM yogi का मानना है ये कार्ड परिवार की हर जरूरत पूरा करने का माध्यम बनेगा, इसलिए उन्होंने अधिकारियों से कहा है हर परिवार के पास उनका family id कार्ड होना चाहिए। सबसे पहले इस family id की विशेषता को जान लीजिए कि आखिर ये कार्ड कैसा होगा। family id कार्ड में क्या होगा? हर आईडी पर 12 विशेष अंक लिखे होंगे। हर परिवार को ये विशेष कार्ड मिलेगा। राज्य केंद्र की 76 योजनाओं का लाभ मिलेगा। कार्ड में हर एक लाभ का हिसाब किताब लिखा होगा। मतलब उत्तर प्रदेश में किसी व्यक्ति को किस सरकारी योजना का लाभ मिला है और कौन इससे बाकी रह गया है, इसका पूरा हिसाब किताब इस फैमिली कार्ड में मिल जाएगा। मुख्यमंत्री yogi आदित्यनाथ का ये भी कहना है कि हर परिवार को सरकार की योजनाओं का लाभ देने के लिए इसे तैयार किया जा रहा है। साथ-साथ हर घर के एक सदस्य को रोजगार, नौकरी से जोड़ने के लिए family id कार्ड बनाने का काम शुरू हुआ है। लगे हाथ एक बात और साफ कर दी जाए कि Rashan card पर मौजूद नंबर ही family id कार्ड नंबर होगा। इसी नंबर के डेटाबेस से ये पता किया जाएगा कि किस परिवार के पास रोजगार है या नहीं है, और जिस परिवार के पास रोजगार नहीं होगा उन्हें तुरंत ये मुहैया कराया जाएगा।
सरकार ने अपनी तरफ से ये भी साफ कर दिया है कि जिन लोगों के पास Rashan card नहीं है वो भी इस लाभ से दूर नहीं रहेंगे। yogi सरकार के आंकड़े बताते हैं कि फिलहाल उत्तर प्रदेश में तीन करोड़ परिवारों को खाद्य सुरक्षा योजना का लाभ मिल रहा है। family id कार्ड के फायदे। फिलहाल 15 करोड़ लोगों को खाद्य लाभ मिल रहा है। इन परिवारों का Rashan card नंबर ही family id है। एक लाख से ज्यादा गैर Rashan card धारकों की family id बनी। yogi सरकार पूरी कोशिश में है कि इससे कोई वंचित ना रह जाए और इसके लिए खुद मुख्यमंत्री yogi आदित्यनाथ ने अधिकारियों को निर्देश दिए हैं। सरकार जिस तरह से कोशिश कर रही है उससे तो साफ है कि हर वंचित और गरीब को इस योजना का सीधा लाभ मिलेगा। खुद मुख्यमंत्री ने बैठक के दौरान family id योजना की प्रगति की समीक्षा की। इसे yogi सरकार का अहम प्रोजेक्ट माना जा रहा है। इस योजना को लेकर इसी साल फरवरी के महीने में CM Yogi ने विधानसभा में ऐलान किया था और उस दौरान भी कहा था कि इस फैमिली कार्ड से उत्तर प्रदेश के 25 करोड़ लोगों को काफी फायदा होने वाला है। तो इस खबर पर आपकी राय क्या है, हमें कमेंट कर जरूर बताएं।